नमस्कार, hindi sahitya varta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। एलटी टेट का एग्ज़ाम अभी होने जा रहा है, तो उसके लिए आज एक मॉक टेस्ट आपके बीच में लेकर आया हूं, जिसमें लगभग 100 प्रश्न रहेंगे और 120 प्रश्न रहेंगे इसमें, जो कि पूरा लिटरेचर और ग्रामर वाला पोर्शन है। और ये बिल्कुल प्रीवियस ईयर पेपर के आधार पर ही बनाया गया है और इसमें जितने भी प्रश्न रखे गए हैं वो सारे के सारे जो हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हैं। तो I hope कि आप सब लोगों के लिए ये उपयोगी साबित होंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न जो हैं इसमें रखे गए हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि शिव सिंह सेंगर किस शती में विद्यमान थे। तो आप सब लोग जानते हैं शिव सिंह सेंगर, जिन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास जो परख ग्रंथ लिखा था और सबसे पहले भारतीय विद्वान थे ये जिन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ लिखा था, और ये रहे आपके 19वीं शती में। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, देखिए सत्य घटनाओं का क्रमबद्ध अध्ययन इतिहास है, यह कथन किसका है? तो ये जो कथन है ये यहाँ पर कहा है जो आपके हीरोडोटस यानी कि जो इतिहास के जन्मदाता है, इसे माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन से आधुनिक भारतीय आर्य भाषा इसमें से नहीं है? तो ये प्रश्न अभी हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के लिए जो एमए की परीक्षा हुई थी उसमें भी पूछा हुआ था, देखना इसको। तो ये है आपका आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं, आप सब लोग जानते हैं कि कौन कौन सी नहीं है। तो इसमें आपका अपभ्रंश आता है, क्योंकि अपभ्रंश जो है ये आपका आधुनिक में नहीं है बल्कि मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन थे? ये प्रश्न भी आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ से ज़रूर पूछते हैं। देखना कि भक्ति से संबंधित जो ये चार पांच प्रमुख संप्रदाय हैं और साथ ही साथ इनके जो दर्शन हैं, इनको ज़रूर प्रश्न यहाँ से बन, बनता है। तो यहाँ पर शंकराचार्य का था अद्वैतवाद, रामानुजाचार्य ने विशिष्टाद्वैतवाद, मध्वाचार्य ने आपका जो द्वैतवाद चलाया था और विष्णु स्वामी शुद्धाद्वैतवाद से संबंधित रहे हैं। इसको भी आप ध्यान में रखिए। भक्ति द्राविड़ी उपजे लाए रामानंद पंक्ति किस कवि की है? तो इसका जो राइट आंसर है यह कबीर दास जी की। ये भी एक महत्वपूर्ण लाइन है, देखना कई बार पूछने हैं भक्ति से संबंधित भी, इसको आपने थोड़ा सा देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमारपाल चरित किसकी रचना है? तो कुमारपाल चरित आप सब लोग जानते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं तो आप वीडियो पॉज करके भी इसके आंसर जो है वो खुद चेक कर सकते हैं मेरे बताने से पहले ही। तो आप इसको या तो बिल्कुल म्यूट करके चलाइए ताकि <clears throat> आप जो है बाद में इसको खुद भी असेस कर सकें खुद को कि कैस, कैसा आपका स्कोर रहा है, कितना आपका बना है। ठीक है, तो कुमारपाल चरित ये आप सब लोग जानते हैं। कुमारपाल चरित के जो रचयिता हैं ये हैं आपके हेमचंद्र, जबकि सोमप्रभ सूरी की थी कुमारपाल प्रतिबोध, इसको याद रखना है। जैनाचार्य मेरुतुंग की थी प्रबंध चिंतामणि, इसको भी आप ध्यान रखिएगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो है देखिए, ये है चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी का निबंध कौन सा इनमें से है। तो चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी का जो निबंध है देखिए वो है कछुआ धर्म। यहाँ पर फिर निराशा क्यों, ये आप सब लोग जानते हैं, ये गुलाब राय का है। ठीक है, देवदारू ये हजारी प्रसाद द्विवेदी, सच्ची वीरता तो आप सब लोग जानते ही हैं, आप अगर नहीं है मालूम तो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट निबंध है, देखना, इसको पूछा जाता है बार बार, तो ये आपको मुझे बताना है। सही क्रम आपको बताना है। यहाँ पर तुलसीदास हैं, केशवदास हैं, बिहारी और रैदास हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर कौन सा नाम आ जाएगा जिसको आपको ध्यान रख लेना है, सबसे पहले आ जाएगा रैदास। रैदास तीन जगह पहले में है। रैदास के बाद जो दूसरे नंबर पर रहेगा देखिए वो है तुलसीदास 1532 में, केशवदास जो है पंद्रह सौ इक्यावन, बिहारी जो है पंद्रह सौ पंचानवे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, इनमें से ब्रज किसके अंतर्गत आती है? तो आप सब लोग जानते हैं ब्रज भाषा जो रही है देखना यह है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी, खड़ी बोली, हरियाणवी और एक और रही आपकी जो दक्षिणी हिंदी रही है उसको भी आप इसमें रखते हैं। बिहारी हिंदी के अंतर्गत जो आती हैं देखना वो भी आपको याद रखना है। भोजपुरी, मगही और मैथिली। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। राजस्थानी में पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण ऐसे करके याद रखेंगे। पूर्वी राजस्थानी को जयपुरी के नाम से भी जाना जाता है, जिसे ढूंढानी भी बोला जाता है, और पश्चिमी राजस्थानी को मारवाड़ी, उत्तरी को मेवाती, दक्षिणी को मालवी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस भाषा की लिपि गुरुमुखी है? तो आप सब लोग जानते हैं पंजाबी की लिपि जो है वो गुरुमुखी रही है। यहाँ पर कश्मीरी की भी बहुत बार पूछते हैं देखना, उसको भी आप याद रखिएगा, शारदा लिपि है। थाली का बैंगन मुहावरे का अर्थ क्या है? इसको भी आप एक बार जरूर देखिएगा। थाली का बैंगन हो, बैंगन होना होता है सिद्धांतहीन होना, इसका कोई सिद्धांत ना हो। तो ग्रामर से भी आपको प्रश्न पूछता है देखना, व्याकरण से, इसको भी आप एक बार देखिएगा। चौरासी वैष्णवन की वार्ता के लेखक कौन है? इसे वार्ता साहित्य के नाम से भी जाना जाता है, तो ये थे गोकुलनाथ की रचना। चौरासी वैष्णवन की वार्ता में चौरासी जो शिष्य रहे हैं देखना वो थे वल्लभाचार्य के, इसको आप ध्यान में रखिएगा, उनके शिष्यों का इसमें उल्लेख हुआ है। ठीक है, एक है दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता जिसमें गोस्वामी विट्ठलनाथ के शिष्य रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है नोटिंग। नोटिंग को हिंदी में क्या कहते हैं? यानी कि यहाँ से प्रश्न आपको कार्यालय हिंदी से चार पांच प्रश्न जरूर पूछते हैं। तो कार्यालय हिंदी अगर आपने नहीं पढ़ी है तो आपके आसपास जो कोई भी विद्यार्थी कॉलेज में अभी पढ़ रहा है तो उसकी आपके फर्स्ट ईयर की जो बुक आती है देखना, उससे आपको ये प्रारूपण, टिप्पण, प्रतिवेदन इत्यादि सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और वहाँ पर आपको जो पारिभाषिक शब्द हैं, एक आधा प्रश्न वहाँ से भी अब बार बार पूछा जा रहा है, क्योंकि ये एल टी कमीशन में भी आपको आते हैं बहुत सारे पारिभाषिक शब्द, तो वहाँ से आपको हेल्प हो जाएगी, वहाँ से इसको देख सकते हैं आप। नोटिंग का मतलब होता है टिप्पण, प्रतिवेदन का मतलब है रिपोर्ट लेखन, और प्रारूपण का मतलब होता है आपका ड्राफ्ट तैयार करना। पत्र तो खैर आप सभी लोग जानते ही हैं। सकर्मक और अकर्मक क्या हैं ये आप सब लोग जानते हैं कि ये क्रिया के मुख्य रूप से दो ही भेद होते हैं। ठीक है, हालांकि क्रिया के भेद अलग-अलग रहे हैं अलग-अलग आधारों पर, लेकिन यहाँ पर पूछा है कि मुख्य क्या है। ट वर्ग किस वर्ग का जो व्यंजन है, ट किस वर्ग का व्यंजन है ऐसा बोला गया है, तो ये है आपका देखिए मूर्धन्य व्यंजन, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। ओष्ठ्य होती हैं आपकी पवर्ग की, और जो चवर्ग है वो आपका तालव्य है, और तवर्ग जो है आपका दंत्य है। ऐसे करके आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर शुद्ध रूप कौन सा है, तो इसमें से शुद्ध रूप जो हो जाएगा स्वास्थ्य, ऑप्शन नंबर डी वाला। अगला प्रश्न है, बीसलदेव रासो की नायिका कौन थी? ये थी राजमती, आप सब लोग जानते हैं। बीसलदेव रासो एक छोटा सा ग्रंथ है, देखना सौ पृष्ठों का, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। कितने भागों में है? चार भागों में है, है ना। और बीसलदेव तृतीय का उल्लेख इसमें मिलता है, जिसे विग्रहराज चतुर्थ के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको बताना है बीसलदेव के रचयिता कौन रहे हैं, ये आप ऑप्शन में कमेंट में बताएं। आलाखंड का अन्य नाम क्या है? आलाखंड, ये, ये प्रश्न जरूर पूछता ही पूछता है यहाँ पर। परमाल रासो जगनीक की रचना है, देखना। आल्हा एक विशेष प्रकार का गीत है जो वर्षा ऋतु में गाया जाता है उत्तर प्रदेश के बैसवाड़ा में, ठीक है। पृथ्वीराज रासो चंद बरदाई की है। बीसलदेव रासो अभी मैंने पीछे प्रश्न में आपको बताया है कि वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। विजयपाल रासो ये भी आप मुझे बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केशव किसके दरबारी कवि थे? केशव से आप सब लोग जानते हैं, देखना ये इंद्रजीत के दरबारी कवि थे। जयचंद के दरबार में कौन रहे? ये रहे आपके जो बिहारी, सॉरी बिहारी नहीं थे वहाँ पर, जो आपका दूसरा था जयसिंह था वो, ठीक है। मोहम्मद शाह रंगीला जो था ये इसके दरबार में घनानंद रहे हैं, उसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर खुसरो की रचना है, तो खुसरो की जो रचना है देखिए वो है आपकी खालिक बारी। खालिक है ये, खालक हो गया, इसको ठीक कर दीजिएगा आप लोग, खालिक बारी है। और पुरुष परीक्षा, प्रबंध चिंतामणि एंड पृथ्वी प्रदक्षिणा, इनको भी आपको देखना है कि ये किसकी रचनाएं रही हैं। ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना क्या है? तो आपको ज्योतिरीश्वर ठाकुर की जो रचना है वो है वर्ण रत्नाकर। बाकी जो रचनाएं हैं देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ पर मैं आपको अभी फिलहाल नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये काम आपका है कि इनमें से क्या क्या आपको जो है संभावनाएं रहती हैं। मैंने पहले भी कहा था एक प्रश्न में चार ऑप्शंस हैं, प्रश्न आपको उत्तर यहाँ पर पता है। अभी आपको क्या करना है, अपना काम इस पर फोकस करना है ज़्यादा कि ये किस किस की हो सकती हैं। आपको प्रश्न ऐसा ही बनता है। प्रीवियस ईयर पेपर से जब भी आप प्रश्न उठाएंगे तो जो प्रश्न पूछ लिया गया है उस पर फोकस ना करते हुए तीन ऑप्शंस पर फोकस कीजिए। डेफिनेटली आपका 90% क्वेश्चन तो मतलब 90 नंबर तो आपके पुराने पेपर पढ़ पढ़ के इसके ऑप्शन से ही बन जाएंगे अगर आप अच्छे तरीके से इनको रीड करते हैं। जैसे संदेश रासक आप सब लोग जानते हैं अब्दुल रहमान की रचना है, उक्ति व्यक्ति पर प्रकरण जो है दामोदर शर्मा की रचना है, शब्दानुशासन हेमचंद्र की प्रसिद्ध कृति है। तो इतने सारे प्रश्न तो आपके एक ही प्रश्न से बन जाते हैं, ठीक है। संदेश रासक ग्रंथ कैसा रहा है, एक लोकाश्रित प्रेम काव्य है देखना, जिसमें विक्रमपुर की वियोगिनी की विरह की कथा है। ऐसी कुछ रचना है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण जो है व्याकरणिक ग्रंथ है। ऐसे प्रश्न आपको एक से ही बन जाएंगे, आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस इनको ही देखना है जो आपको पुराने पेपर पूछे गए हैं। तो ये एक राइट स्ट्रेटजी है आपके कम समय में इसको याद रखने की।
सरस्वती पत्रिका किस युग में प्रकाशित होती थी? तो ये आप सब लोग जानते हैं द्विवेदी युग, अठारह मतलब उन्नीस सौ से ही चला, उन्नीस सौ तीन में महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसका संपादन भार संभाला था, है ना। तो यहाँ से प्रश्न तो आपको बनता ही बनता है। राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल का नामकरण क्या किया है? ये आप सब लोग जानते हैं, सिद्ध सामंत काल, वीरगाथा काल शुक्ल ने कहा, चारण काल ग्रियर्सन ने कहा, रामकुमार वर्मा ने भी कहा, लेकिन उसने संधि काल साथ में उसमें जोड़ा था। आरंभिक काल जो है ये मिश्र बंधुओं और जो आपके गणपति चंद्रगुप्त है उन दोनों ने मिलकर कहा था, याद रखना है। तो यहाँ पर देखिए इससे भी आपके प्रश्न ज़्यादा हो गए। मल, मलबे का मालिक कहानी का नायक कौन है? तो ये था गनी मियाँ, याद रखिए। हिंदी साहित्य की भूमिका पुस्तक के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, आप सब लोग जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है देखना, इसकी सारी ही पुस्तकें आपको पूछी जाती है। हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल और साथ ही साथ इसके अलावा आपको एक और महत्वपूर्ण है हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, बहुत जरूरी है। डॉक्टर बच्चन सिंह की लास्ट टाइम पूछी गई थी देखना हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, तो इस बार मैंने ये प्रश्न आपके लिए बनाया, हो सकता है पूछा जाए। शुक्ल का तो खैर आप सब लोग जानते ही जानते हैं। डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा नहीं था, संपादित किया था लाला हरदयाल के साथ मिलकर, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है साई साई किस समास का उदाहरण है। यहाँ पर बीच में योजक चिन्ह लगा है, तो बहुत सारे लोग जो है गलती ये कर देते हैं कि जहाँ भी योजक चिन्ह लगा होता है द्वंद्व कर देते हैं। वो द्वंद्व किस स्थिति में होता है? जब ऊपर जो है उल्टे शब्द रहे हों दोनों, जैसे माता पिता, माता और पिता एक दूसरे के क्या हैं, विरोधी हैं। विरोधी का मतलब है कि उल्टा है ना वो, तो वहां पर हो जाएगा आपका द्वंद्व समास, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर एक ही वर्ण आ रहा है, जैसे धीरे धीरे, साएं साएं, ठीक है, तब क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाता है आपका अव्ययीभाव समास, याद रखिएगा। संप्रदाय निरपेक्ष कवि कौन सा रहा? तो ये थे आपके रसखान, इसको आपको याद रख लेना है, महत्वपूर्ण है देखना ये भी। कबीर किस भाषा का शब्द है? कबीर जो भाषा का शब्द रहा, देखिए ये अरबी का शब्द है। लास्ट टाइम पूछा गया था कि कबीर का अर्थ क्या है, तो ये था आपका महान, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। कबीर से संबंधित और भी प्रश्न आपको पूछते हैं। रामचरितमानस की भाषा बच्चा बच्चा जानता है, देखना ये अवधि की है। रामचरितमानस से और भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है कि इसमें कितने कांड हैं। लास्ट टाइम ये प्रश्न पूछा गया तो सात कांड हैं। कितना समय इसको लिखने में लगा था? लगभग ढाई वर्ष का लगा था। किसको इसको सबसे पहले सुनाया गया था? तो रसखान ने इसने इसको सबसे पहले सुना। रामकथा सबसे पहले किसने किसको सुनाई थी, ये प्रश्न बनता है, तो वो शिव ने पार्वती को सुनाई थी, ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं। और रामचरितमानस के ऊपर किसका प्रभाव रहा है, तो ये थी अध्यात्म रामायण का प्रभाव, ये भी आप ध्यान रखेंगे। जैनेन्द्र किस प्रकार के उपन्यासकार हैं? तो आप सब लोग जानते हैं यह है मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार। और जैनेन्द्र के बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास हैं देखना त्यागपत्र और कल्याणी, सुखदा, विवर्त, ऐसे इसके बहुत महत्वपूर्ण रहे हैं उपन्यास, उनको देखना है आपको। प्रगतिशील लेखक संघ का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका देखना लखनऊ में, और इसके प्रथम अध्यक्ष थे प्रेमचंद जी। और कहाँ कब हुआ था ये? 1936 में हुआ था, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, ये पूछता है कई बारी। और यहीं से ही प्रगतिवाद की शुरुआत हुई थी। अनुवाद शब्द में अनु से क्या अभिप्राय है? अनु का मतलब होता है पीछे, वाद का मतलब होता है बोलना, ठीक है, कि कही हुई बात को पुनः दोहराना अपने आप में क्या है, अनुवाद है। तो अनुवाद विज्ञान यानी कि वही बात होगी फिर से देखना जो मैंने आपको पहले ही कहा था कि आपको कार्यालय हिंदी की पुस्तक देखनी पड़ेगी थोड़ी थोड़ी। आशु अनुवाद से होता है तत्काल अनुवाद, इसको शीघ्र अनुवाद के नाम से भी जाना जाता है। जैसे मान लीजिए कभी कभार कोई नेता आता है तो उसका अनुवाद कोई उसी क्षण दूसरा व्यक्ति कर देता है तो उसको हम क्या कहेंगे, आशु अनुवाद कहते हैं। आधुनिकता का जनक किसे कहा जाता है, ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है और ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र, जो लाइव क्लासेस में हमारा मॉक टेस्ट रहा था आधुनिक काल को लेकर के, उसमें ये प्रश्न पूछा हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर जिस भाषा में अनुवाद किया जाता है उसे क्या कहते हैं, तो जिस भाषा में होता है वो लक्ष्य होता है और जिस भाषा से अनुवाद होता है वो आपकी स्रोत भाषा हो जाती है। भीष्म साहनी को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ये आप सब लोग जानते हैं, ये तमस पर मिला है। देखना उन्नीस सौ तिहत्तर की रचना है तमस, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। स्थायी भावों को जागृत करने वाले कारण क्या कहलाते हैं, ये प्रश्न भी जरूर पूछता है देखना आपको भारतीय काव्यशास्त्र से एल टी टेट में, तो इसको आपने याद रख लेना है। ये था आपका विभाव, जहां भी कारण हो, मैंने आपको बोला था कि वहां पर क्या रहता है आपका विभाव हो जाता है। और इसके दो भेद होते हैं, एक होता है आलंबन, एक होता है उद्दीपन। जिसके कारण स्थायी भाव जागृत हो वो आलंबन है, और उद्दीपन क्या होता है, जो आलंबन की चेष्टाएं होती हैं। ये मैंने बहुत ही विस्तार से आपको क्लास में बताया हुआ था, देखना जिन लोगों ने देखी है लाइव क्लासेस तो वो एक बार आप जरूर देखिएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आर्य समाज के संस्थापक कौन थे, तो आर्य समाज के संस्थापक आप सब लोग जानते हैं, ये थे स्वामी दयानंद सरस्वती। राजा राम मोहन राय ने किस समाज की स्थापना की थी, विवेकानंद ने किस किसकी स्थापना की थी और केशव चंद्र सेन ने। यहाँ से जरूर प्रश्न आता है देखना, थियोसोफिकल सोसाइटी भी आपको पूछते हैं, वेद समाज भी पूछते हैं, प्रार्थना समाज भी पूछते हैं, रामकृष्ण मिशन भी पूछते हैं, तो उन सबको थोड़ा सा आपको एक बार जरूर देखना है। नागार्जुन का पहला काव्य संग्रह कौन सा है, तो ये था युगधारा, याद रख लेना, नागार्जुन से भी प्रश्न आ जाते हैं देखना, ये सारी रचनाएं नागार्जुन की हैं। आसमान को छूने वाला ये होता है गगनचुंबी, इसको भी आप एक बार जरूर देखिए, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द भी पूछ सकता है। नेता नहीं नागरिक चाहिए, ये नागरिक हो गया, ये नागरिक होगा। इस निबंध के रचयिता कौन है, ये हैं रामधारी सिंह दिनकर। श्रीलाल शुक्ल की अंगद का पांव बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना। जैनेन्द्र जो हैं एक उपन्यासकार के रूप में ज़्यादा फेमस रहे, निबंधकार के रूप में नहीं थे। शरद जोशी जीप पर सवार इल्लियां बड़ी ही महत्वपूर्ण रचना है, उसको याद रखना है। नौटंकी किस राज्य की लोकनाट्य विधा है, तो नौटंकी उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। तो ये भी आप एक बार जरूर देखिए। यहाँ पर जो जो मैंने राज्य लिखे हुए हैं इनमें कौन कौन से लोकनाट्य यहाँ पर फेमस हैं, हिमाचल का कौन सा फेमस है उसे भी आपको बताना है कमेंट सेक्शन में जाके। यशपाल का पहला कहानी संग्रह कौन सा था, यह था पिंजरे की उड़ान, इसको भी आपने देखना है। फूलों का कुर्ता, तरक का तूफान, ये सारे इसी के ही कहानी संग्रह रहे हैं, एक बार जरूर देखना। और इसकी जो प्रसिद्ध कहानी रही है वो है आपकी, जो आपको ध्यान देना है देखना, कौन सी रही, वो थी आपका पर्दा कहानी। मकरील भी रही एक महत्वपूर्ण, उसको भी देखना। प्रभा खेतान का उपन्यास कौन सा है, यह है छिन्नमस्ता। मित्रों मरजानी कृष्णा सोबती, याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट है ये, एक लंबी कहानी या फिर एक लघु उपन्यास के नाम से इसको जाना जाता है, देखना याद रखिए। दुखम सुखम और दिलो दानिश, ये आपको बताना है, बहुत ही फेमस कृतियां रही हैं कि ये किसकी हैं, ठीक है। पहला राजा नाटक में किस युग की समस्या बताई गई है, इसमें बताई गई है देखना नेहरू युगीन। पहले से याद रख लेना, नेहरू पहले प्रधानमंत्री रहे हैं तो उसी के संदर्भ में लिखा गया है पहला राजा। और नेहरू के साथ साथ जो पृथु जो धरती के पहले राजा रहे देखना, उनकी कहानी इसमें चलती है। ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध संग्रह की पहचान कीजिए, तो आप सब लोग जानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी का अशोक के फूल, चिंतामणि आप सब लोग जानते हैं, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में जाके। लास्ट टाइम भी इसको पूछा गया था। मजदूरी और प्रेम इंपॉर्टेंट है, शिवशंभू के चिट्ठे, ये आपको रिसर्च करनी है आपकी ये किसके हैं, ये प्रश्न आपको बन सकते हैं देखना, और निबंध में जाके आपको देखना है एक बारी। भाषा योग वशिष्ठ राम प्रसाद निरंजनी की रचना है, भोलानाथ तिवारी ने भाषा विज्ञान लिखा था, देखना उसको आप देखिएगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हिंदी भाषा लिखा था। विपात्र उपन्यास के रचयिता, एक ही उपन्यास लिखा था देखना, ये मुक्तिबोध ने लिखा था, इसको आप ध्यान दीजिएगा, मुक्तिबोध की कृति रही है ये। महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, तो यहाँ पर महादेवी वर्मा की रचना रश्मि रथी नहीं है देखना। रश्मि रथी जो है ये रामधारी सिंह दिनकर की रचना रही है, जो कर्ण के जीवन पर आधारित कृति मानी जाती है, जबकि महादेवी वर्मा की ना, रचना का, ना, का नाम था रश्मि। ठीक है, और चलिए आगे देखते हैं पचासवां प्रश्न, अज्ञेय का देहांत कब हुआ था? ये आप सब लोग जानते हैं 1987 में हुआ था, 1911 में तो इनका जन्म वर्ष था। ठीक है, कालक्रम अनुसार जो विशेषताएं हैं उनके उनको जो है आरोही क्रम में रखने के लिए कहा गया। देखिए, समस्या पूर्ति भारतेंदु युग में थी, इतिवृत्तात्मकता द्विवेदी युग की विशेषता रही है, व्यक्तिकता छायावाद की विशेषता रही है, क्षणवादिता ये जो है नई कविता की विशेषता मानी जाती है, ध्यान रख लेना है। सही क्रम एक बार फिर से आपको बताना है। सबसे पहले चंदायन, ये आप जानते हैं तेरह सौ उन्यासी, पद्मावत गलत हो जाएगा, तो सबसे पहले चंदायन, फिर मृगावती पंद्रह सौ एक, पद्मावत बाद में अनुराग बांसुरी सोलह सौ कुछ में, फिर लास्ट में यही आएगी। ठीक है, ऐसे करके आप इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या प्रश्न है। अगला प्रश्न है, जिंदगी नामा किस विधा की रचना है? तो यह है उपन्यास कृष्णा सोबती का, बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है, यह आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। कृष्णा सोबती की रचना जरूर पूछते हैं देखना। रवि ससई नखत दियही ओही ज्योति पंक्ति किस भक्त कवि की रही है? तो यह है मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत से संबंधित पंक्तियां, याद रखनी है आपको, देखना ये पूछता है। नेक्स्ट है यहाँ पर भंवर गीत के रचयिता कौन है? ये है नंददास। नंददास की भंवर गीत रास पंचाध्यायी और पांच इसने मंजरी शीर्षक से लिखी थी, रूप मंजरी, विरह मंजरी, अनेकार्थ मंजरी इत्यादि इत्यादि। उनको आप एक बार जरूर देखिएगा, वो भी बहुत महत्वपूर्ण रचना है, देखना पूछी जाती है। नेक्स्ट है यहाँ कृष्ण काव्य का मूल प्रेरणा स्रोत कौन सा पुराण रहा है? तो यह है श्रीमद् भागवत पुराण। ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक सब लोग जानते हैं आप, विट्ठल ये वल्लभाचार्य जी रहे हैं देखना, पुष्टि मार्ग का प्रवर्तक। और इसने कितने मार्ग बताए हैं? तीन मार्ग बताए हैं, मर्यादा मार्ग, प्रवाह मार्ग और पुष्टि मार्ग इसके अंतर्गत आते हैं, ध्यान देना है इसको। 1504 से लेकर के पंद्रह तक किस भक्त कवि का समय माना जाता है? तो ये था आपका जो मीरा का समय रहा है, देखना याद रख लेना है, ऐसे भी प्रश्न आपको बन सकता है। किस अछापी कवि का संगीत सुनने तानसेन आया करते थे? तो ये भी आपका राइट आंसर हो जाएगा गोविंद स्वामी, याद रखना है इसको भी। नेक्स्ट है, मीरा ने अपना अंतिम समय किस मंदिर में व्यतीत किया था? ये था रणछोड़ दास जी का मंदिर, आप सब लोग जानते ही हैं, ये भी आप ध्यान दीजिए एक बार।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, खेती न किसान को भिखारी को न भीख वाली पंक्ति किस कवि तुलसी की किस काव्य ग्रंथ की है? तो ये कवितावली की पंक्तियां देखना, इसको आप ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा आपका, ठीक है। और बिहारी की एक पंक्ति, बिहारी नहीं सॉरी तुलसीदास की एक पंक्ति लास्ट टाइम भी पूछी गई, देखना, गोरख जगायो जो भक्ति बगायो लोग, जो कि इसी में ही रही है। रामानंद के शिष्य कौन से नहीं थे? तो यहाँ पर नाभादास जो है वो रामानंद के शिष्य नहीं थे, नाभादास जो थे ये थे अग्रदास के शिष्य, ये भी आप याद रखिए। वारकरी संप्रदाय के उन्नायक, उन्नायक पूछा है देखना, अगर प्रवर्तक होते तो वो थे संत पुंडलिक, लेकिन यहाँ पर उन्नायक पूछा है तो ये संत ज्ञानेश्वर थे और नामदेव भी जो हैं इसमें रहे। और वारकरी संप्रदाय महाराष्ट्र में रहा है, ये आप सब लोग जानते हैं। सही क्रम पूछा गया है यहाँ पर अगले प्रश्न में, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो आपका रैदास ही आ जाएंगे देखना, जो कि कबीर से भी पहले थे तेरह सौ अट्ठासी में। उसके बाद दूसरे नंबर पर कबीर दास ही आ जाएंगे, तीसरे नंबर पर जो है आपका मलूक दास हो जाएगा, सॉरी गुरु नानक हो जाएगा, फिर लास्ट में मलूक दास पंद्रह सौ चौहत्तर में, ठीक है, गुरु नानक चौदह सौ उनहत्तर। पौमचर्यु किससे संबंधित है देखना, तो ये सब लोग जानते हैं आप, राम से संबंधित है। रत्नावली किस भक्त कवि की माता थी? तो रत्नावली थी जो आपके तुलसीदास हैं, इनकी माता का नाम। कबीरदास नीमा, ठीक है, और गुरु नानक सुलक्षणा, ठीक है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर रामचरितमानस को लिखने में कितना समय लगा था? लगभग ढाई वर्ष का समय इसको लिखने में लगा था, ये आप सब लोग जानते हैं, दो वर्ष सात महीने, ठीक है, और छब्बीस दिन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आता है यहाँ पर, भ्रमर गीत परंपरा की शुरुआत किससे मानी जाती है? तो ये सूरदास ने लिखी थी भ्रमर गीत देखना। श्रद्धा और प्रेम के योग को शुक्ल ने क्या माना है? तो ये था आपका भक्ति, इसको भी याद रखना है। लक्षण ग्रंथों का संबंध किस काल से है? तो लक्षण ग्रंथ लिखे गए थे रीतिकाल में, और ज्यादातर लक्षण ग्रंथ लिखने वाले जो विद्वान रहे हैं वो थे आपके रीतिकालीन रीतिबद्ध कवि, ये भी आपको ध्यान देना है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। रीति मुक्त कवि कौन सा है? तो रीति मुक्त थे यहाँ पर घनानंद। बिहारी रीति सिद्ध रहे, देव और पद्माकर जो है रीति बद्ध रहे हैं, ऐसा प्रश्न आपको जरूर आता है। रीतिकालीन वर्ड्सवर्थ यानी कि रीतिकाल में प्रकृति के ऊपर सबसे ज्यादा किसने लिखा? सेनापति ने, ठीक है, महत्वपूर्ण है ये प्रश्न भी देखना। श्लेष अलंकार इनका प्रिय अलंकार रहा। हीन भय जलमीन पंक्ति के लेखक ये सब लोग जानते हैं आप, घनानंद की पंक्तियां देखना, ये सवैये इसके रखे गए हैं वहां से। काव्यांग निरूपण के आधार पर रीतिकालीन कवियों का वर्गीकरण करने वाले जो पहले विद्वान थे वो थे डॉक्टर नगेंद्र, ठीक है, इसको भी ध्यान देना है। असंगत कथन का चयन कीजिए, केशवदास अलंकारवादी आचार्य थे, बिल्कुल सही बात है। पद्माकर को रीतिकालीन का राष्ट्र कवि नहीं कहते बल्कि भूषण को कहा जाता है। बिहारी सतसई में सात सौ तेरह दोहे हैं, बिल्कुल सही बात है। बोधा की प्रेमिका का नाम सुभान है, सही है ये सारी चीजें, ठीक है, ध्यान रखना है। रसभूषण किसकी रचना है? ये थी याकूब खां की रचना। भाषा भूषण जो है जसवंत सिंह की रचना रही है, जबकि रस रहस्य जो रही है देखना वो है कुलपति मिश्र की, और भूषण की रचना थी आपकी शिवराज भूषण, जो कि आपको ध्यान देनी है। शिवराज भूषण में अलंकारों की संख्या कितनी है? तो ये थी आपकी लगभग दो सौ दस। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, रीति सिद्ध कवि कौन सा है? तो यहाँ पर रीति सिद्ध जो रहा है देखिए, ये आप सब लोग जानते हैं, अभी पहले मैंने आपको बता दिया, ये थे बिहारी। रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम किसने दिया था? ये प्रश्न बहुत बार रिपीट हो जाता है, तो ये था विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। मिश्र बंधु ने इसको अलंकृत काल कहा था, शुक्ल ने इसको रीतिकाल ही कहा, ये भी आप ध्यान दीजिए दीजिए। लेकिन साथ ही साथ शुक्ल ने इसको आपका उत्तर मध्यकाल की संज्ञा भी दी है, याद रखना है इसके नाम को भी। रिपब्लिक के लेखक कौन है? रिपब्लिक यानी कि गणतंत्र, ये लिखी थी प्लेटो ने। प्लेटो ने रिपब्लिक के अलावा योन भी लिखी थी, अरस्तु ने लिखी थी पोइटिक्स, वर्ड्सवर्थ की थी लिरिकल बैलेड्स, ठीक है, और लोंजाइनस ने ऑन द सबलाइन सबलाइम का अनुवाद पेरी हुप्सुस नाम से किया था। रीति को काव्य की आत्मा मानने वाले जो विद्वान थे ये थे आचार्य वामन, ये भी आपको ध्यान रखना है। आनंदवर्धन ने ध्वनि को माना। अभिनव गुप्त जो रहे हैं देखना, ये इसमें नहीं रहेंगे। और भरत मुनि तो रस संप्रदाय के प्रवर्तक थे, आप सब लोग जानते ही हैं। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम किसने बोला था? ये बोला था जो आपका पंडित राज जगन्नाथ रहे हैं, ठीक है, और इसको भी याद रख लेना और इनकी पुस्तकें भी आपको थोड़ा थोड़ा जो है वो ज़रूर पढ़नी है। औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक का नाम क्या है? तो औचित्य संप्रदाय के जो प्रवर्तक रहे हैं देखना, ये आप सब लोग जानते हैं, ये थे आचार्य क्षेमेंद्र, इसका भी याद रखना है आपको नाम। नेक्स्ट आता है किशोरीलाल गोस्वामी की कहानी कौन सी रही? तो ये थी इंदुमती, ग्यारह वर्ष का समय, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, दुलाई वाली बंग महिला यानी कि राजेंद्र बाला घोष, राजा भोज का सपना, ये आपको बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप बताएंगे। इनमें से गीति नाट्य कौन सा है? तो ये है अंधा युग, याद रख लेना है, यानी कि काव्य नाटक भी इसको कहा जाता है। जबकि उर्वशी जो है ये है चंपू काव्य, जो आपका हजारी ये जयशंकर प्रसाद का रहा है। अंधा युग जो है ये धर्मवीर भारती की कृति रही है। इनमें से ललित निबंध कौन सा है? तो ये है कुटज, कुटज के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, याद रखना है। प्रिया नीलकंठी किसकी रचना है? यह है कुबेरनाथ राय का पहला निबंध। रोटी और संसद किसकी रचना है? तो रोटी और संसद तो आप सब लोग जानते हैं, दो मिल की एक छोटी कविता है देखना, और ये प्रगतिवादी स्वर की कविता रही है, ध्यान देना इसको। नेक्स्ट आता है यहाँ पर तीसरी कसम कहानी के लेखक ये थे फणीश्वरनाथ रेणु। तीसरी कसम कहानी का अन्य नाम है मारे गए गुलफाम, और इस पर मूवी भी बनी है देखना तीसरी कसम नाम से ही। निर्मल वर्मा की प्रसिद्ध कहानी है परिंदे, याद रख लेना है। यशपाल की पहले ही मैंने बता दी थी पर्दा और मकरील। मोहन राकेश की मलबे का मालिक फेमस कहानी। वाक्य रसात्मकम काव्यम ये आचार्य विश्वनाथ जो कि चौदहवीं शती में रहे हैं देखना, साहित्य दर्पण की रचना रही है। हरिऔध की रचना कौन सी है? तो प्रिय प्रवास उन्नीस सौ चौदह में लिखा गया था देखना। खड़ी बोली हिंदी में रचित पहला जो प्रबंधात्मक ये ग्रंथ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आता है मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार कौन नहीं है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी नहीं है, ये थे ऐतिहासिक उपन्यासकार। गोसाई दत्त इनमें से किसका नाम था? तो ये था सुमित्रा नंदन पंत का बचपन का नाम। नागार्जुन का बचपन का नाम क्या था? ये था आपका वैद्यनाथ मिश्र। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का नाम था सच्चा, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आवारा मसीहा के लेखक ये है विष्णु प्रभाकर। किसकी जीवनी है? जीवनी थी ये शरत चंद्र की, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। मैलांचल का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ चौवन में, पहला आंचलिक उपन्यास है ये देखना, और ये फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है। साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रख लेना है कि इसमें बिहार के पूर्णिया जिले के मेरीगंज गांव का चित्रण देखने को मिलता है। भाग्यवती उपन्यास जो है ये श्रद्धाराम फिलौरी का है 1877 में, याद रख लेना है आपको। 1870 में जो है देवरानी जेठानी की कहानी आया था। अठारह में जो है परीक्षा गुरु आया था, ध्यान रख लेना है। तो भाग्यवती 1877, श्रद्धाराम फिलौरी। त्यागपत्र किस विधा की रचना है? तो ये है आपका उपन्यास विधा की और ये जैनेन्द्र का प्रसिद्ध उपन्यास रहा है और इसकी जो प्रमुख पात्र है देखना वो है मृणाल, याद रखना है। जालपा किस रचना की पात्र है? तो जालपा है गबन की और रामनाथ और जालपा उसमें आते हैं देखना। और गबन का जो केंद्रीय विषय है वो किस पर है कि जो मध्यवर्गीय जो महिलाएं हैं उनकी आभूषणों के प्रति जो प्रेम है उसका उसका चित्रण इसमें किया गया है, ठीक है, ये ध्यान देना है। प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास वैश्या जीवन पर आधारित है? तो ये था आपका सेवा सदन, जिसका अन्य नाम है बाजारे हुस्न, ये भी आपको देखना है। सिक्का बदल गया है कहानी के लेखिका कौन है? तो ये थी आपकी कृष्णा सोबती, बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना, याद रखना है। बौद्ध धर्म का संबंध किस भाषा से था? आप सब लोग जानते हैं पाली भाषा से संबंध रहा। और कुमाऊनी किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? तो यह पहाड़ी हिंदी, पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत गढ़वाली और कुमाऊनी दो ही आएंगी, ये देखना है आपको, ठीक है। तो बाकी तो मैंने आपको पहले ही बता दी थी। किस बोली का अन्य नाम बांगरू है? तो बांगरू जो आता है देखना, ये था आपका हरियाणवी का अन्य नाम। इसकी जो उपबोलियां हैं वो है जाटू और चमरवा, वो भी आपको याद रख लेना है। कौरवी को जो है खड़ी बोली हिंदी कहते हैं। बुंदेली आप सब लोग जानते हैं, इसकी निबट्ठा इत्यादि जो है वो रही हैं। बैसवाड़ी ये आपका अवधि का अन्य नाम रहेगा। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 10 जुलाई 1800 में, याद रख लेना है। प्रश्न आपको पूछा जा सकता है किसने की थी? ये की थी लॉर्ड वेल्सली ने। फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है? यह है कोलकाता में, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। कब इसको गिराया गया था? और 24 जनवरी अठारह सौ चौवन को इसको सरकारी आज्ञा पत्र के अनुसार जो है वो गिरा दिया गया था। और यहाँ पर देवनागरी लिपि को जो है प्रतिष्ठित करने का काम किसने किया था? विलियम प्राइस ने किया था। प्रेम सागर किसकी रचना है? यह है लल्लू लाल की, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। सदल मिश्र की जो रचना रही है वो नासिकेतोपाख्यान। इंशाअल्लाह खान इसकी रचना का नाम आता है, जो आपको बहुत महत्वपूर्ण कृति है देखना, रानी केतकी की कहानी, जिसको उदयभान चरित के नाम से भी जाना जाता है। सदा सुखलाल नियाज की रचना का नाम था सुख सागर। भारोप्य भाषा परिवार का अन्य नाम है ये दोनों ही, ठीक है। इंडो जर्मनिक भी बोला गया और भारत हित्ती के नाम से भी जाना जाता है। भाषा के तत्वों की संख्या कितनी है? तो भाषा के तत्व होते हैं सबसे पहले वर्ण, वर्ण से बनता है आपका जो सबसे पहले ध्वनि, ध्वनि का मतलब वर्ण, लेकिन यहाँ पर आपको चार ही ये याद रख लेने हैं देखना। फिर शब्द बनेगा, शब्द से आपका पद बनेगा, पद से आपका वाक्य, वाक्य के बाद आपका अर्थ, ठीक है। ध्वनि, वर्ण या स्वन एक ही चीज़ है देखना, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई क्या है? सार्थक लघुत्तम पूछा गया है तो वो आपका शब्द हो जाएगा, क्योंकि शब्द एक निश्चित अर्थ प्रदान करता है, ठीक है। निपात के कितने भेद होते हैं? तो निपात के नौ भेद होते हैं, ये भी आप ध्यान दीजिए। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद किस प्रकार की हिंदी के समर्थक समर्थक रहे? तो ये थे आपके उर्दू मिश्रित हिंदी के समर्थक, ये आपको ध्यान देना है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। विश्व की अपरिवर्तित भाषा कौन सी है? ये लिथुआनिया, ये लास्ट टाइम भी प्रश्न आपको पूछा गया था, इसको एक बार देखना है आपको। अल्प प्राण कौन सा है? तो इनमें से देखिए जो आपका अल्प प्राण है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि ज जो है ये आपका अल्पप्राण में आ जाएगा और महाप्राण जो है आपकी अन्य ध्वनियाँ रहेंगी। हिंदी काव्यधारा पुस्तक के लेखक ये थे राहुल सांकृत्यायन। गणपति चंद्रगुप्त ने लिखा था वैज्ञानिक इतिहास, उदय नारायण तिवारी ने लिखा था हिंदी भाषा उद्भव और विकास, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने हिंदी साहित्य का अतीत लिखा था इन्होंने। अनुवाद का प्रकार इनमें से कौन सा नहीं है? तो इसमें योगानुवाद नहीं होगा, छायानुवाद भी रहता है, भावानुवाद भी रहता है और आशु अनुवाद भी होता है। हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ होता है बहुत तेज दौड़ना, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। आसमान से टपका खजूर में अटका लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो मतलब एक मुसीबत से निकलना और दूसरी में पड़ना, ठीक है। अव्यवस्था में उपसर्ग कौन सा है? तो उपसर्ग आता है ऐसे शब्दांश जो शब्द के प्रारंभ में आकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, तो यानी कि अ इसमें क्या है, उपसर्ग है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। बहुवचन शब्द कौन है? ये सारे ही जो हैं वो बहुवचन हो जाते हैं, जैसे आंसू है, प्राण है, जनता है, ये सारे क्या है आपके बहुवचन शब्द हैं। एक्शन का हिंदी रूप क्या होता है? ये है कार्रवाई। तो लास्ट जो प्रश्न है देखना, राम ने मुझसे कहा कि वह आज देर से खेलने आएगा, यह वाक्य किस प्रकार का है? तो यह है आपका मिश्र वाक्य, जहां पर एक वाक्य जो है दूसरे वाक्य पर आश्रित रहता है, उसे ही हम मिश्र वाक्य कहते हैं। तो ये थे आज के 120 क्वेश्चन। आई होप कि आप लोगों को ये प्रश्न रोचक लगे होंगे और ये आपके लिए उपयोगी साबित भी होंगे। तो आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी आपके लिए एक और मैं मॉक टेस्ट लेके आऊँगा, तो बने रहिए hindi sahitya warta चैनल के साथ। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया, इनकलाब जिंदाबाद।